गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है मार्च 11 2022 और हम लोग करने वाले हैं The Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। एक बार ब्रीफली देख लेते हैं आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं, उसके बाद बढ़ेंगे हम लोग डिटेल में। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Inflation in India. अ, मतलब वैसे हम Inflation के बारे में बहुत बार बात कर चुके हैं, लेकिन हर बार कुछ नया ऑब्जर्वेशन आता है, एक दो पॉइंट हमें एक्स्ट्रा मिल जाता है जो कि हम इस टॉपिक में करेंगे, क्योंकि इंडिया की एक बहुत ही फेमस एक रेटिंग एजेंसी है जिसका नाम है क्रिसिल। ये टाइम टू टाइम Inflation को लेके, फिस्कल पॉलिसीज वगैरह को लेके अपने व्यूज जो है वो देती रहती है कि इन कंट्री में कौन सी प्रॉब्लम चल रही है, कैसे उसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं, तो उसके बारे में ही बात करेंगे थोड़ा सा। तो आज हम लोग शुरुआत करेंगे इकोनॉमी के टॉपिक से। आगे बढ़ते हैं, जो अगला टॉपिक रहेगा दोस्तों वो रहेगा Crop Insurance के बारे में। एक्चुअली ये टॉपिक डिजास्टर मैनेजमेंट का है, क्योंकि राजस्थान में अ, थोड़ा सा अनसीजनल जो है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हुआ है, जिसकी वजह से वहाँ पे क्रॉप्स वगैरह डैमेज हो गई हैं। उसके बारे में बात करेंगे क्योंकि सरकार अभी उनको देने वाली है इंश्योरेंस, Crop Insurance, तो उसके बारे में बात करेंगे। अगला टॉपिक रहेगा that would be about the capital market, और इसके बारे में बात करेंगे क्योंकि हमारे एक फॉर्मर, एक वाइस, मतलब एक फॉर्मर जो है गवर्नर थे, डेप्यूटी गवर्नर आरबीआई के, तो उनका इंटरव्यू छपा था। उसके इंटरव्यू से मैंने एक दो चीज़ें निकाली हैं। क्या कहना है उनका कि कैसे हम लोग इंडिया की, अ, जो इकोनॉमी है, इंडिया का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे हम लोग अपने यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर की हेल्थ को इंप्रूव कर सकते हैं, उसको लेकर उन्होंने कुछ बोला है। India Japan Exercise के बारे में बात करेंगे, अभी हम लोगों ने ख़त्म की है। अपार्ट फ्रॉम दिस मैं इसके अलावा कुछ और बायलेटरल एक्सरसाइज के बारे में भी आपको बताऊंगा जो कि इंडिया दूसरी कंट्रीज के साथ करता है। Coffee Cultivation के बारे में बात करेंगे। वैसे तो एक लोकल न्यूज़ नज़र आ रही है ये, क्योंकि एक न्यूज़ जो है वो केरला से है, कोची से एक न्यूज़ है, आ, लेकिन आपको ओवरऑल Coffee Cultivation के बारे में थोड़ा सा मैं बताऊंगा और कैसे यूक्रेन और रशिया के बीच में जो इशू चल रहा है उसकी वजह से हमारा ओवरऑल कॉफ़ी का जो पूरा बिजनेस है, जो ट्रेड है, वो किस तरह से इंपैक्ट हुआ है। International News उसके अलावा कुछ हम लोग देखने वाले हैं और then we have some additional topics as well. चलिए बढ़ते हैं दोस्तों आज, लेकिन आज के एक बार फ्रंट पेज पे देखते हैं क्या है। देखिए पांच स्टेट में इलेक्शन हुए है ना, विक्ट्री डिक्लेयर हुई, तो डेफिनेटली अगर आज आप न्यूज़पेपर पढ़ोगे तो मोस्टली आपको यहाँ पे पॉलिटिक्स की न्यूज़ ही दिखाई देंगी। पॉलिटिक्स की न्यूज़ हमारे लिए कोई खास इंपॉर्टेंट होती नहीं है एग्जाम में, you know, you know very well. जब तक वहाँ पे कोई कॉन्स्टिट्यूशन है वाला एंगल इन्वॉल्व नहीं होता, इलेक्शन कमीशन या कोई और चीज़ें, तब तक हम उसको नहीं करते हैं। तो ये पॉलिटिकल न्यूज़ है, इसको तो आप क्लियरली यहाँ पे छोड़ सकते हो, कोई खास हमारे लिए रेलेवेंस है नहीं। आ, केजरीवाल जी ने बहुत बड़ी जीत हासिल की है पंजाब के अंदर, तो उसके बारे में एक न्यूज़ ही है, ये है giant killer steal the show in the Punjab, तो पूरा न्यूज़ वही है, तो इसको कोई खास करने का कोई फायदा है नहीं। हम लोग सीधा आज शुरुआत करते हैं पहले टॉपिक से। लेकिन आज क्या था, देखिए इलेवेंथ ऑफ मार्च को कोई खास नहीं था, लेकिन ये कल क्योंकि मैं एनालिसिस नहीं ले पाया था, सर ने एनालिसिस लिया था, और ऐसी पॉसिबिलिटी है कि फ्यूचर में जो है आ, सर और मैं दोनों मिलके ही हम लोग एनालिसिस लेंगे। आ, कभी भी सर लेंगे, कभी मैं लूँगा, अल्टरनेटिव चलेगा। आ, और क्योंकि मैं थोड़ा बिजी रहता हूँ आजकल दूसरी चीज़ों में, लेकिन सर ने कल बहुत ज़बरदस्त एनालिसिस लिया, तो इसी तरह से हम लोग आप अपनी जो प्रेपरेशन है आपकी उसमें आपकी हेल्प करते रहेंगे। तो क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप बस हमारे प्लेटफॉर्म के साथ बने रहिए। तो देखिए 10 मार्च की बात है, 1922 की बात है। आप सबको पता है कि उस समय खिलाफत आंदोलन चल रहा था। खिलाफत आंदोलन लेकिन बाद में उसको वापस ले लिया गया, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और खिलाफत उस आंदोलन को। वाई? क्योंकि चौरी चौरा में जो है वो हो गई थी घटना, उसकी वजह से गांधी जी ने वापस ले लिया था। लेकिन उसी दौरान हमारे यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हो रही थी, कहीं पे मार्शल लॉ लग रहा था, रोलेट एक्ट था, उन सारी की सारी चीज़ों की वजह से फिर गांधी जी को बाद में अरेस्ट कर लिया गया नाइन टेन ऑफ मार्च 1922। फिर उनके ऊपर उनको ट्रायल चलाया गया और छः साल की उनको सज़ा हुई। हालांकि इन्होंने छः साल जेल में नहीं बिताए, ये दो साल में ही बाहर आ गए थे, क्योंकि इनको कुछ हेल्थ हेल्थ इशू हो गए थे। एक्चुअली इनको अपेंडिक्स का ऑपरेशन करवाना था तो उसके लिए चले गए थे, दो साल में ही बाहर आ गए थे। लेकिन आ, वो ट्रायल काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि गांधी जी ने जो है अपना मानने से मना कर दिया था। इवन गांधी जी ने जज को अपील किया था कि मुझे कड़ी से कड़ी सज़ा दीजिए, लेकिन मैं ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने झुकूंगा नहीं, मैं अपने बयान को वापस लूँगा नहीं और मैं अपनी सज़ा भुगतने के लिए पूरी तरह से तैयार हूँ। इवन जज साहब इतने हैरान हुए थे, जज ने कहा था कि भैया देखिए इस तरह का केस मेरी ज़िंदगी में पहली बार आया है और ऐसा इंसान मैंने ज़िंदगी में पहली बार देखा है तो खुद कह रहा है कि मुझे कड़ी से कड़ी सज़ा दीजिए, लेकिन मैं झुकूंगा नहीं। तो और गांधी जी इतने पॉपुलर थे तो अल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी कहा था, अल्बर्ट आइंस्टाइन का कहना था कि दुनिया आने वाले समय में इस चीज़ को विश्वास ही नहीं कर पाएगी कि एक ऐसा आदमी जो है धरती के ऊपर कभी चला था। मतलब सिर्फ एक्चुअली में एक ऐसा इंसान आदमी था जो जिस मांस और हाड़ का बना हुआ, क्योंकि आने वाली जो जनरेशन्स हैं वो गांधी जी के कंट्रीब्यूशन को, उनकी लाइफ को, उनकी वैल्यूज़ को ना तो समझ पाएंगी और ना ही इम्प्लीमेंट कर पाएंगी। तो ये भी एक बड़ी ट्रेजेडी है आज के समय की। और धीरे धीरे गांधी जी को बुलाया जा रहा है, जिस तरह से आ, हमारे पॉलिटिकल लाइफ से, हमारी नॉर्मल लाइफ से किस तरह के यू नो यू आप देख ही रहे हो किस तरह का माहौल बन रहा है, तो वो सारी की सारी चीज़ें हैं। लेकिन गांधी जी को गांधी जी को हम की हमारे कम ज़रूरत है, हमें गांधी जी की ज़्यादा ज़रूरत है। आज अगर हम लोग इंडिया में बात करते हैं, वर्ल्ड ओवर इंडिया की सॉफ्ट पावर की बात करते हैं, इंडिया की वैल्यूज़ की बात करते हैं, तो उसके सेंटर में कहीं ना कहीं गांधी जी खड़े हुए मिलते हैं। चलिए दैट इज़ दोस्तों, आप अब देखिए गांधी जी के बारे में जितनी बात करो उतनी ही कम है, इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं। खैर आगे बढ़ते हैं। अभी पहला टॉपिक है Inflation may stay below six percent even if oil average is hundred percent.
देखिए सॉरी हंड्रेड डॉलर। अभी मामला पूरा क्या चल रहा है कि यूक्रेन और रशिया की क्राइसिस की वजह से जो डोल भैया जो ऑयल है, ऑयल बहुत ज़्यादा हाई चल रहा है इस समय, even hundred dollar plus per barrel, कहीं कहीं पे तो one hundred and ten and one hundred twenty dollar भी चल रहा है। तो पूरी दुनिया में ऑयल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं। यूएसए में भी हालत बहुत ख़राब है, यूरोप के तो क्या ही कहें, क्योंकि यूरोप का तो पूरा 25 से 30 परसेंट जो ऑयल की रिक्वायरमेंट है वो रशिया से ही पूरी होती है, सैंक्शंस लगा दिए गए हैं। और कल परसों हम लोगों ने न्यूज़ किया था कि यूएसए ने भी रशिया से आने वाले ऑयल को पूरी तरह से इंपोर्ट जो होता था छः से आठ परसेंट उसको बंद कर दिया है। तो ऑयल की कीमत तो खैर बढ़ी रही है, इसमें तो किसी तरह का कोई डाउट है नहीं, आ, लेकिन फिलहाल इंडिया में इसका बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नज़र नहीं आया है। इसका कई सारे रीज़न हो सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है एक तरह से, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन यहाँ पे जो है बात करते हैं रिटेल Inflation. रिटेल Inflation मतलब देखिए हमारे यहाँ पे Inflation दो तरह का होता है ना, एक तो डब्ल्यूपीआई और एक होता है सीपीआई। डब्ल्यूपीआई मतलब ये मैन्युफैक्चरिंग साइड से होता है, जो मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, जो प्रोड्यूसर्स होते हैं, उनके उसको मेजर करता है Inflation को। सीपीआई जो है ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, जो इसे हम लोग रिटेल Inflation भी कहते हैं, जिससे एक्चुअली आप जैसे लोगों को, मेरे जैसे लोगों को फर्क पड़ता है। ये सिक्स परसेंट की लिमिट यहाँ पे क्यों मेंशन की हुई है, क्योंकि ये सिक्स परसेंट एक बहुत ही खास नंबर है। आरबीआई ने जो डिसाइड किया है Inflation की लिमिट वो है टू परसेंट टू सिक्स परसेंट, मतलब वैसे तो फोर परसेंट है प्लस माइनस टू, मतलब एक हेल्दी रेंज मानी जाती है। अगर दो परसेंट से कम Inflation हो जाती है तो दैट इज आल्सो डेंजरस, और सिक्स परसेंट से अगर ज़्यादा हो जाती है वो भी बहुत डेंजरस होती है। तो उसको मैनेज करना है। तो इनका क्रिसिल का कहना है कि फिलहाल इंडिया में नौबत ऐसी नहीं आई है और हम लोग इसको मैनेज कर रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में डेफिनेटली यहाँ पे इशू क्रिएट होगा। Core inflation would remain same because firms may pass higher prices to the customer. देखिए कोर Inflation क्या होता है, बार बार हम लोग बात कर चुके हैं। हमारे पास दो तरह का Inflation होता है दोस्तों, एक होता है हमारे पास हेडलाइन Inflation। हेडलाइन Inflation को आप ये कह सकते हैं कि हमारा ओवरऑल Inflation होता है, ओवरऑल Inflation। लेकिन इस ओवरऑल Inflation के अंदर दो चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुत ही फास्ट फ्लक्चुएट करती हैं, बहुत जल्दी जल्दी। जैसे आपका फ्यूल हो गया, बहुत जल्दी Inflation मतलब फ्लक्चुएशन होता है, और एक आपका हो गया फ्यूल और फूड, है ना, ये दो चीज़ें ऐसी हैं। तो अगर मैं इनको फ्लक्चुएशन को हटा देता हूँ ओवरऑल Inflation से, तो अगर आप ओवरऑल Inflation से जो है हेडलाइन Inflation जिसको बोला जाता है, अगर इसमें आप जो है फूड और फ्यूल इन दोनों के प्राइसेस को माइनस कर देते हो तो हमारे पास जो बचता है ना वो काफ़ी स्टेबल Inflation होती है, और उसी स्टेबल Inflation को हम लोग कोर Inflation बोलते हैं। तो इनका कहना है कि इंडिया में अभी कोर Inflation तो आ, सही रहेगा, कोई दिक्कत है नहीं, क्योंकि देखिए होता क्या ना यार, मैन्युफैक्चरर जो होता है, मैन्युफैक्चरर अपने घर से खर्चा नहीं करता है, वो खुद नुकसान नहीं करता है। अगर मान लो रॉ मटेरियल की कीमतें बढ़ रही हैं या स्टाफ की सैलरी बढ़ रही है या कुछ भी हो रहा है या इनडायरेक्ट टैक्सेस सरकार ज़्यादा बढ़ा रही है, तो मैन्युफैक्चरर क्या करता है, वो खुद के पॉकेट से थोड़ी ना भरता है, वो तो कस्टमर को बोलता है कि भैया तुम पे करो, है ना। तो अल्टीमेटली जो गुड और सर्विसेज है उनका ही प्राइस इंक्रीज होता है जिसको कस्टमर पे करता है, तो मैन्युफैक्चरर को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ चीज़ें महंगी हो जाती हैं और कस्टमर को समस्या आती है। मैन्युफैक्चर तो इनका यही कहना है कि भैया अभी कोर्स कोर Inflation के तो कोई दिक्कत है नहीं ज़्यादा।
आ, लेकिन आने वाले समय में कंज्यूमर के ऊपर डेफिनेटली यहाँ पे ज़्यादा असर पड़ने वाला है। सोल्यूशन भी बताया इन्होंने, जब प्रॉब्लम बताया तो सोल्यूशन भी बताया। देखिए इस तरह का सोल्यूशन आप अपने एग्जाम में भी डायरेक्टली मेंशन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इवन आप यहाँ पे ये भी मेंशन कर सकते हो that according to the CRISIL which is a core rating agency, these kind of solutions are suggested. इनका कहना है कि जो फिस्कल पॉलिसी है ये ज़्यादा और अग्रेसिव तरीके से होनी चाहिए। मतलब जो फिस्कल पॉलिसी में आप बोल सकते हो कि सरकार का जो एक्सपेंडिचर होता है, सरकार की जो इनकम होती है, जो टैक्सेशन होता है, नॉन टैक्स इनकम होती है, वो सब फिस्कल पॉलिसी के अंदर आता है। इसको सरकार को थोड़ा सा और अच्छे तरीके से मैनेज करने की ज़रूरत है, कहीं हमारा टैक्स बेस बढ़ाने की ज़रूरत है, वो सारी सारी चीज़ें उन्होंने बोला है। तो जीएसटी रिफॉर्म वगैरह सब इसी के अंदर आ गया। और उन्होंने कहा है कि increase allocation for the employment generating schemes, जो एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग स्कीम्स हैं हमारी कंट्री में, जैसे मनरेगा ही आप बोल लीजिए, या और भी जो made in India, make in India के अंदर जो प्रोग्राम चल रहे हैं, वो सारी चीज़ें, उनके अंदर और ज़्यादा सरकार को जो है पैसा अलोकेट करने की ज़रूरत यहाँ पे है। फूड सब्सिडी दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा, और cutting duties on the petroleum product. Petroleum product बहुत महंगे हैं, अल्टीमेटली पेट्रोलियम प्रोडक्ट महंगे होने की वजह से Inflation बढ़ता है। तो अगर सरकार चाहती है कि एक्चुअली में वो Inflation को कंट्रोल करे तो उसको डेफिनेटली ये इसके प्राइसेस को कट करना पड़ेगा और सब्सिडी पे और ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। तो these are some of the solutions which are suggested by the CRISIL and it's a very popular rating agency in India. Rating agency मतलब जैसे अगर आप इंटरनेशनल उसकी बात करो तो हमारे पास एक आती है इंटरनेशनल एजेंसी है जिसका नाम है मूडीज, है ना, मूडीज। और एक हमारे पास आती है एस एंड पी। ये दुनिया की सबसे बड़ी रेटिंग एजेंसी है जो दुनिया भर के इकोनॉमीज को रेटिंग देती हैं। उसके हिसाब से फिर लोग वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो सारी सारी चीज़ें। इंडिया में जो है क्रिसिल सबसे बड़ी एक रेटिंग एजेंसी है जो कि इंडिया का टोटल जो है साठ परसेंट से ज़्यादा मार्केट शेयर जो कैप्चर करती है, बाकी बची हुई फोर्टी है। और इसके अंदर जो है जो मेजोरिटी जो शेयर होल्डर है वो यही है S and P, Standard and Poor बोलते हैं इसको। तो इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी ने इसके अंदर इन्वेस्ट किया हुआ है, जो कि अपने आप में दोनों ही काफ़ी बड़ी है। उसके अलावा एक और रेटिंग एजेंसी है इंडिया में जो काफ़ी पॉपुलर है, उसका नाम है केयर। वैसे इसको शॉर्ट में केयर बोलते हैं वो, और एक्चुअली इसका नाम हो जाता है credit analysis and the research limited rating. 1993 में एस्टेब्लिश हुई थी और इन दोनों का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो कहाँ है, मुंबई के अंदर। इसलिए तो मुंबई को इंडिया की कैपिटल, फाइनेंशियल कैपिटल कहा जाता है। आरबीआई, सभी बैंकों के हेड ऑफिस यहाँ पे हैं, एजेंसीज के हेड ऑफिस यहाँ पे हैं, है ना, वो सारी सारी चीज़ें हैं। चलिए दोस्तों इस टॉपिक में तो यही था, इससे ज़्यादा कुछ करने का यहाँ पे है नहीं। अगर आप Inflation के बारे में थोड़ा और पढ़ना चाहते हो तो मैंने एक एक्स्ट्रा स्लाइड यहाँ पे ऐड किया हुआ है, मैं पहली पिछली क्लासेस में इसका ऐड कर चुका हूँ, तो कुछ नया तो इसमें है नहीं। हमारे पास जो है तीन चार तरह का सीपीआई होता है, consumer price index, industrial worker के लिए होता है, एग्रीकल्चर वर्कर के लिए होता है, रूरल लेबरर्स के लिए होता है और अन अर्बन नॉन मैनुअल एम्प्लॉयज़ के लिए होता है। कौन सी एजेंसी इनको जो है रिलीज करती है, लेबर ब्यूरो, एनएसओ, वो आपको जरूर करना है क्योंकि यहाँ से यूपीएससी में कई बार लगातार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि इंडस्ट्रियल वर्कर का जो सीपीआई है इसको कौन रिलीज करता है, कौन कंपाइल करता है, एग्रीकल्चर लेबर का कौन करता है, वो सारी सारी चीज़ें। एक्चुअली जो मनरेगा वगैरह के जो वेजेस होते हैं या फिर जो वो सब यहाँ आपका एग्रीकल्चर लेबरर से ही जो है डिसाइड किया जाता है। तो ये कुछ चीज़ें आप यहाँ पे डेफिनेटली पढ़ सकते हो। यूपीएससी के हिसाब से बार बार बोल रहा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये चीज़ हो जाती है। उसके अलावा दोस्तों एक दो मैंने एमसीक्यूज यहाँ पे ऐड किया है, हालांकि ये एमसीक्यूज कोई नए नहीं हैं, लेकिन डेफिनेटली फिर भी आपको अटैम्प्ट करने हैं। आ, कल एनालिसिस मैं ही लूँगा और देखने वाला हूँ कि कितने स्टूडेंट हमारे यहाँ पे आ, इसको अटैम्प्ट करते हैं। The Indian government bond yield are influenced by the which of the following. Bond yield के बारे में हम लोग पहले चर्चा कर चुके हैं, आज फिर से मैं आपको बॉन्ड यील्ड के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा अगले आर्टिकल में, मोस्ट प्रोबेबली अगले से मतलब आज की क्लास में ही। तो देखना है आपने कि action of the United State Federal Reserve, action of the Reserve Bank of India, वो सारी चीज़ें कल जो है इसको हम लोग करेंगे इकोनॉमी के, क्योंकि इकोनॉमी के एमसीक्यूज वैसे भी हम लोग काफ़ी कम करते हैं, ज़्यादातर फोकस जब एमसीक्यूज की बात आती है तो हमारा पॉलिटी के ऊपर रहता है। लेकिन हमेशा मैं कोशिश करता हूँ कि इकोनॉमी के आर्टिकल्स यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लिए जाएँ, क्योंकि इकोनॉमी थोड़ा सा हमारा वीक वाला पोर्शन रहता है। बाकी दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे है, इसको भी आप देख सकते हो। अगला जो टॉपिक है दोस्तों आता है राजस्थान से। एक्चुअली टॉपिक तो डिजास्टर मैनेजमेंट का है। अब हुआ ये कि राजस्थान में कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से अचानक से एकदम बेमौसमी बारिश, तो बारिश भी नहीं बल्कि हेल स्टॉर्म हो गया, ओले पड़ गए, जिसकी वजह से वहाँ पे जो इस समय क्रॉप थी, राबी क्रॉप है ना, इस समय तो राबी क्रॉप होती है ना, जिसमें वीट, फेनल, बार्ले, मस्टर्ड वो सब आता है, तो ये क्रॉप काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो गई। अब ये डैमेज तो हो गई, तो सरकार क्या कर रही है, अभी इसको सर्वे कर रही है और ये असेसमेंट करने की कोशिश कर रही है कि कितना डैमेज हुआ है। सर्वे वगैरह होगा, डैमेज का पता चलेगा, तो उसके बाद उनको कंपनसेशन दिया जा सकता है। और राजस्थान सरकार ये सिर्फ अपने लिए ही नहीं कर रही है बल्कि सेंटर के लिए भी कर रही है, क्योंकि हमारी जो प्रधानमंत्री जो Crop Insurance स्कीम है, मतलब कि हमारी जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, उसके तहत भी इसको किया जाता है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में आ, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, क्योंकि डायरेक्टली एग्रीकल्चर से रिलेटेड है और agriculture, farmer, women, backward communities, अगर यहाँ के रिगार्डिंग कोई स्कीम सरकार अगर स्पेसिफिकली चलाती है तो एग्जाम में डेफिनेटली वहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है दोस्तों, ये चलाई गई थी कब? ये 2016 में चलाई गई थी और इसके अंदर कई सारे डिजास्टर जो है कवर किए गए हैं, जिसमें जो है सरकार आपको इंश्योरेंस देती है। जैसे अगर आप यहाँ पे मान के चलिए, जैसे हेल स्टॉर्म होता है, ये कवर किया गया है, लैंडस्लाइड्स जो है कवर किए गए हैं, फ्लड्स और ड्रोट्स, उसके अलावा पेस्ट इन्फेस्टेशन, मतलब बहुत ज़्यादा अगर वहाँ पे अटैक हो जाता है पेस्ट वगैरह का, साइक्लोन्स भी यहाँ पे कवर किए गए हैं और अनसीजनल रेन भी बेसिकली यहाँ पे कवर की गई है, जो कि इस बार वेस्टर्न डिस्टर्बेंस को लेके आई है। अनसीजनल रेन ही है ना ये, और उसके अलावा साइक्लोनिक जो रेन होती हैं वो सारी चीज़ें इसके अंदर कवर की गई हैं। लेकिन कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इसके अंदर कवर नहीं की गई हैं फसल बीमा योजना के अंदर, जैसे अगर कहीं पर राइट्स हो जाते हैं तो वो डेफिनेटली इसके अंदर कवर नहीं किया गया है।
और भी कई सारी चीज़ें हैं जो कि ये फसल बीमा योजना के अंदर, जैसे मान लो किसी ने आपस में बहसबाजी में कहीं पे आग लगा दी, आपकी फसल बर्बाद कर दी, है ना, वो सब चीज़ें यहाँ पे कवर नहीं की गई हैं बेसिकली। तो ये जो डिजास्टर्स हैं ना वो कवर किए गए हैं फसल बीमा योजना के अंदर। तो इसमें कुछ प्रीमियम जो है वो, अब ये खरीफ की, खरीफ के लिए भी है, ये आपका रबी के लिए भी हो जाता है, और ये आपका मतलब हर चीज़ के लिए हो जाता है। इसके अंदर ऑयल सीड भी कवर हो गए, हॉर्टिकल्चर भी कवर हो जाता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे कवर हो जाती हैं। नॉर्थ ईस्ट इंडिया को लेके स्पेशल प्रोविज़न है कि वहाँ का जो 90% प्रोविज़न है वो सब्सिडाइज होता है सेंटर के द्वारा। तो इस स्कीम के बारे में आपको पढ़ना है तो डेफिनेटली आप उसको अलग अलग से पढ़ सकते हो, आपके नोट्स वगैरह में डेफिनेटली वो मेंशन भी किया गया होगा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज़ के ऊपर जो कहता है कि capital market must finance risky projects. देखिए ये क्या कहता है, इसका कहना है कि देखिए आप ना इसका विजय माल्या से भी इसका एग्जाम्पल ले सकते हो। विजय माल्या के ने बहुत सारे प्रोजेक्ट लिए होंगे जिनमें से बहुत सारे प्रोजेक्ट रिस्की होंगे, जिसमें उनका जेस्टेशन पीरियड बहुत ज़्यादा होगा और उनके ऊपर से रिटर्न बहुत कम होगा। कई ऐसे वेंचर भी हो सकते हैं जो सेफ होंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे बात आती है रिस्की वेंचर्स की। अब ये बिजनेसमैन लोग क्या करते हैं, अपने रिस्की वेंचर्स को, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को या कोई भी प्रोजेक्ट लगाते हैं, ये जाते हैं सीधा बैंकों के पास और बैंकों से जो है लोन लेते हैं। बैंक इनको लोन देता है, अपने रिस्की प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करते हैं और बाद में वो प्रोजेक्ट जो है फेल हो जाता है और फिर ये लोग भाग जाते हैं, जिसकी वजह से बैंकों का एनपीए बढ़ जाता है और ओवरऑल हमारा जो बैंकिंग सेक्टर है वो एकदम डाउन चला जाता है। तो हमारे जो है फॉर्मर आरबीआई डेप्यूटी गवर्नर रहे हैं मिस्टर एन एस स्वामीनाथन, इनका कहना है कि ये जो पूरा मॉडल है ना वो चेंज होना चाहिए। तो अगर आपके पास कोई रिस्की वेंचर है, अगर आप कोई ऐसा प्रोजेक्ट लगा रहे हो, तो instead of going to the banks what you should do, you should directly go to the bond market. अब बॉन्ड मार्केट से पैसा उठाइए भैया, आप जो है बैंकों के पास मत जाइए। बॉन्ड मार्केट का मतलब होता है दोस्तों बोरो करना। इसमें आप कॉन्ट्रैक्ट करते हो किसी के साथ और आप पैसा बोरो करते हो किसी पर्टिकुलर टाइम के लिए, जैसे पाँच साल के लिए, दस साल के लिए, उस बॉन्ड के थ्रू। बॉन्ड कुछ नहीं होता दोस्तों, एक पीस ऑफ पेपर होता है जिसके ऊपर ये लिखा रहता है। मान लो मुझे जो है इस समय अगर मुझे एक करोड़ की रिक्वायरमेंट है तो उसके ऊपर मैं लिखता हूँ कि my name is Sitendra Chaudhary and this is my company, I am taking this project and for this project I need one crore rupees and whoever is going to give me one crore rupees I will give ten percent interest to that person after five years और टेन ईयर्स। ये ये पीस ऑफ पेपर होता है जिसे हम लोग बॉन्ड बोलते हैं। तो मैं उस आदमी को ये बॉन्ड दे दूंगा, पीस ऑफ पेपर दे दूंगा और बदले में वो मुझे एक करोड़ रुपया दे सकता है। इसमें बैंकों को कोई लेने देना नहीं है, ये डायरेक्टली जो बोरोविंग है वो सीधा पर्सन से होती है, किसी कंपनी से भी हो सकती है, किसी इंडिविजुअल से भी हो सकती है। तो बैंकों का कोई लेना देना नहीं है। अगर पैसा यहाँ पे डूबेगा तो उस पर्सन का डूबेगा जिसने इसके अंदर इन्वेस्ट किया है, राइट। तो एनपीए जनरेट नहीं होगा। तो स्वामीनाथन जी का यही कहना है कि भैया जो रिस्की प्रोजेक्ट है ना, आप उसको जो है बॉन्ड मार्केट में जाइए, आप उसको बैंक में मत जाइए रिस्की प्रोजेक्ट के अंदर, राइट। उसके अलावा इन्होंने एक दो चीज़ें और बोली हैं कि हम लोग कैसे इंप्रूव कर सकते हैं चीज़ों को। इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड सरकार ने जो लॉन्च किया था, इसको लॉन्च होने के बाद बहुत सारी चीज़ें इंडिया में इंप्रूव हुई। जैसे बहुत सारी कंपनियां होती थी जो नुकसान में जा रही होती थी और फिर वो करती कंपनी क्या करती थी, वो जो है अपने आप को इंसॉल्वेंट कर देती थी, मतलब बैंकरप्ट। लेकिन ये प्रोसीजर बहुत बहुत लंबा होता था, आप कोर्ट में केस चलता रहता था पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, वो सोल्व ही नहीं हो पाता था, जिसकी वजह से इंडिया में जो इन्वेस्टमेंट का माहौल है वो खराब हो जा रहा था। तो सरकार ने इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड बनाया कि भैया अगर कोई कंपनी बैंकरप्ट हो रही है तो उसका फैसला जल्दी से जल्दी कर दिया जाए, है ना। मान लो कोई कंपनी है एक्स वाई जेड और इसने जो है पी एन बी से लोन लिया हुआ है, तो अगर मान लो कंपनी बैंकरप्ट हो गई है तो इसका फैसला जल्दी से जल्दी होगा और पीएनबी जो है इसके एसेट्स को बेच के अपने पैसे की भरपाई कर सकता है। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले कोर्ट में केस चलता रहता था और पीएनबी वाले और एक्स वाई जेड वाले कंपनी वाले बेचारे वो बैंक जाते रहते थे केस में, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तो पीएनबी को तो नुकसान हो ही रहा था, इनको भी नुकसान हो रहा था। तो बैंक्रप्सी कोड के बाद बहुत सारी चीज़ें बदली हैं। एक्चुअली बहुत बड़ा रिफॉर्म कहा जाता है ये एक हमारी कंट्री में after independence, ease of doing business के पर्सपेक्टिव से स्पेशली। लेकिन इसके अंदर अभी कुछ कमियां हैं, तो इन्हों का कहना है कि स्वामीनाथ विश्वनाथ जी का कि अभी थोड़ा सा इसमें इंप्रूवमेंट करने की और ज़्यादा ज़रूरत है, बस इन्होंने यही बोला इसके बारे में। तो अगली जो दोस्तों हमारे पास है वो है आ, इंडिया जापान ने अभी आर्मी एक्सरसाइज कंप्लीट की है। कहाँ पे की है? बेलगांव में की है। इस एक्सरसाइज का नाम क्या है? धर्मा गार्जियन। तो भैया आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि जापानीज ऑफिशियल हैं और हमारे ऑफिशियल हैं, झंडा लेके वो किस तरह से जा रहे हैं। और ये एक्सरसाइज बहुत रेगुलर तरीके से की जाती है, लेकिन इस बार इस एक्सरसाइज का जो फोकस रहा है वो रहा है ड्रोन और एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी के ऊपर। उसके अलावा इंडिया और दूसरी कंट्रीज के साथ और भी बहुत सारी एक्सरसाइज करता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, इनके नाम अलग अलग दिए हुए हैं मैंने, है ना। जिमैक्स जो है जापान के साथ एक और एक्सरसाइज होती है, दो हो गई हमारी जापान के साथ, एक हो गई जिमैक्स और एक हो गई हमारी ये धर्मा गार्जियन, राइट। उसके अलावा एक्सरसाइज पिच ब्लैक भी हम लोग करते हैं ऑस्ट्रेलिया के साथ, ओसिड नेक्स्ट भी हम लोग करते हैं ऑस्ट्रेलिया के साथ, अभियंद्रा हम लोग करते हैं रशिया के साथ, और नोमैडिक एलिफेंट भी हम लोग करते हैं मंगोलिया के साथ। तो ये कुछ एक्सरसाइज हैं जो कि बायलेटरल एक्सरसाइज हैं और ये मिलिट्री एक्सरसाइज हैं, ध्यान रखना। ये नेवल एक्सरसाइज नहीं है, राइट, और ना ही ये एयरफोर्स की एक्सरसाइज है, ये हैं पूरी की पूरी तरह से हमारी मिलिट्री की एक्सरसाइज है। तो ये भी थोड़ा अपने ध्यान रखना है, नेवल एक्सरसाइज अलग होती है और जिसमें तीनों फोर्सेज इन्वॉल्व होती हैं वो अलग होता है। बायलेटरल एक्सरसाइज अलग होती है जिसमें दो कंट्री इन्वॉल्व होती हैं, ट्राइलेटरल अलग होती है, मल्टीलेटरल अलग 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 होती हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग अलग होती हैं, तो थोड़ा सा आपने ये चीज़ का ध्यान रखना है। उसके अलावा ये कह रहे हैं कि भैया जो रशिया यूक्रेन क्राइसिस चल रहा है उसकी वजह से हमारे यहाँ पे जो कॉफ़ी जो पूरा ट्रेड है वो एकदम डैमेज हो गया है। स्पेशली कोची को लेके ये बात बोल रहे हैं कि कोची में काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो गया है, क्योंकि अगर आप कोची की बात करो तो आप, आप ये चीज़ समझ लीजिए कि इंडिया में जो टोटल जो कॉफ़ी हम लोग ग्रो करते हैं बीस परसेंट के लगभग पूरा टोटल जो है वो आ, केरला के अंदर होता है। हालांकि fifty five fifty four percent के लगभग वो कर्नाटका में होता है और थोड़ा बहुत जो है आठ से दस परसेंट जो कॉफ़ी प्लांट कल्टीवेशन होता है वो होता है तमिलनाडु के अंदर। तो अगर आपको एरिया वाइज और प्रोडक्शन वाइज याद रखना है तो आप याद रख सकते हो कि सबसे पहले कर्नाटका आता है, उसके बाद आपका केरला आता है कॉफ़ी प्लांट कल्टीवेशन में, और फिर आता है आपका तमिलनाडु। तो इस तरह के एग्जाम कई बार एग्जाम में वो क्रॉप बेस्ड भी डेफिनेटली आपसे पूछ लेता है। लेकिन कोची के बारे में एक खास बात है कि कोची की जो जो ज़्यादातर जो कॉफ़ी जाती थी वो यूक्रेन में जा रही थी और रशिया के अंदर जा रही थी, एक्सपोर्ट हो रही थी, आ, लेकिन अभी नहीं हो पाएगी ऑफ कोर्स, तो जिसकी वजह से यहाँ पे नुकसान है। तो को वो बस बाकी तो इसमें आर्टिकल में कुछ खास ऐसी दमदार चीज़ें हैं नहीं। कॉफ़ी के बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि कॉफ़ी जो है एक एक्चुअली कॉफ़ी में जो है ना, इंडिया दुनिया का मेरे ख्याल से सिक्स्थ सबसे लार्जेस्ट कॉफ़ी प्रोड्यूसर कंट्री है। हालांकि दुनिया में एटी से ज़्यादा कंट्रीज़ में Coffee Cultivation किया जाता है, लेकिन India is the sixth largest producer है। और इंडिया का जो 80% से ज़्यादा जो कॉफ़ी है वो सिर्फ एक्सपोर्ट पर्पज़ के लिए ही प्रोड्यूस किया जाता है। और इसमें से बहुत सारा जो प्रोडक्ट है वो आपका मिडल ईस्ट में जाते हैं, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में जाते हैं, वहाँ पे उनको किया जाता है। और कॉफ़ी दोस्तों एक ऐसी प्लांटेशन होती है जिसको जो है थोड़ा टेम्परेचर भी अच्छा खासा चाहिए। अच्छा खासा इन द सेंस कि ये नहीं कि भैया 40-50 डिग्री टेम्परेचर होना चाहिए, मतलब 15 से 15 डिग्री से लेकर आप ये समझ लीजिए कि 28 या 29 डिग्री तक का टेम्परेचर उसको चाहिए होता है। इससे ज़्यादा टेम्परेचर अगर होता है तो वो डैमेज हो जाती है। और हिली एरियाज में कॉफ़ी को ग्रो किया जाता है, क्योंकि हिली एरियाज में क्या होता है ना, जो पानी होता है ना वो स्टे नहीं करता है, वो लगातार बहता रहता है। और इसके लिए हम यही चाहिए, एकदम पानी जो है वो फ्लोइंग पोजीशन में होना चाहिए। अगर पानी रुक गया तो समझ लो कॉफ़ी को होगा नुकसान। और लेकिन इसको रेनफॉल अच्छा खासा चाहिए, तो 150 सेंटीमीटर से लेके जो है 250 सेंटीमीटर या से ज़्यादा का पानी इसको चाहिए होता है। तो डेफिनेटली इतना पानी तो वहीं मिलेगा। कहाँ पे, जैसे हमारा जो वेस्टर्न घाट है, तो वेस्टर्न घाट में जो है खूब बारिश होती है और ढलान भी काफ़ी स्टीप होती है, जिसकी वजह से पूरा पानी वो नीचे की तरफ आ जाता है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें होती हैं कॉफ़ी प्लांटेशन के लिए। और एक दो चीज़ आपको और बता देता हूँ, जैसे अगर आप कॉफ़ी प्लांटेशन की बात करो तो हमारे यहाँ पे दो तरह की कॉफ़ी की जो है वैरायटीज़ होती हैं। एक होती है रोबस्ता, आपने पहले पढ़ा ही होगा अपने एनसीईआरटी के अंदर, और एक होती है हमारी अरेबिका। दोनों ही बहुत हाई क्वालिटी वैरायटी होती हैं और दोनों ही इंडिया में बहुत ज़बरदस्त तरीके से जो है इनको प्रोड्यूस किया जाता है। उसके अलावा कुछ और अगर आपको डिटेल की रिक्वायरमेंट है वो भी आपको जो है स्लाइड्स के अंदर मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाओगे तो वहाँ पे उसमें लिंक क्लिक करोगे लिंक के ऊपर तो आपको ये पूरा वहाँ पे मिल जाएगा। Doval calls for the maritime cooperation. देखिए कई सारी कंट्रीज़ के ऑफिशियल्स के साथ जो है मिस्टर डोवल ने, जो कि हमारे एनएसए हैं, उन्होंने बात किया है, जिसके अंदर हम लोगों ने बांग्लादेश को इन्वाइट किया, सेचल्स, वो सारी सारी चीज़ें हैं। इसको थोड़ा सा हम लोग अपने उसमें देख लेंगे कि क्या है ये पूरा मामला जो है। Russia Ukraine talks had no talks, ये तो कुछ करने का है नहीं हमारे लिए, ये भी कोई फालतू की न्यूज़ है। Kremlin hits back at the western sanctions with export ban. भैया रशिया ने भी बैन लगा दिया है बहुत सारे एक्सपोर्ट के ऊपर, जैसे रेलवे, कार, कंटेनर, टर्बाइंस वगैरह। उसके अलावा वीट, मुस्लिन, राय, बार्ले वगैरह, बोला हम लोग आपको नहीं देंगे अगर आप हमारे ऊपर सैंक्शंस लगाओगे तो। तो Doval calls for the maritime cooperation, उसके बारे में बात कर रहा है। तो कई सारी कंट्री के एनएसएज और ऑफिशियल्स यहाँ पे आए थे, जैसे श्रीलंका के यहाँ पे आए, उसके अलावा सेचल्स, मालदीव, मॉरिशस, इन सबको हम लोगों ने इन्वाइट किया और बहुत सारे मुद्दों पे बातचीत किया, जैसे ह्यूमन ट्रैफिकिंग पे बात किया, टेररिज्म के ऊपर बात किया, जो है साइबर सिक्योरिटी के ऊपर बारे में बात किया, तो कई सारे मुद्दों के ऊपर बात किया। और उन्होंने कहा कि देखिए भैया हम लोगों को अभी एक साथ होने की ज़रूरत है, क्योंकि मैरीटाइम कोऑपरेशन अगर नहीं होगा तो बाहर वाले लोग हमारा फ़ायदा उठा सकते हैं। और साउथ, और हम नहीं चाहते यार कि हमारा जो इंडियन ओशन है वहाँ पे कुछ दिक्कतें आएँ, हम चाहते हैं कि ज़्यादा ये पीसफुल रहे, क्योंकि जितना पीसफुल रहेगा उतना ही इन सब आइलैंड कंट्री के साथ के लिए और इंडिया के लिए भी बेनिफिट होने वाला है। क्योंकि लड़ाई झगड़ा तो देखिए वैसे ठीक रहता ही नहीं है, चाहे किसी भी लेवल पे हो। Inflation में स्टे बिलो ये हम लोगों ने कर ही लिया है। कोल इंपोर्ट फ्रॉम रशिया में भी highest in the two years. देखिए एक चीज़ आपको ये बता देता हूँ कि क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज़ ने जो है वो you know sanctions लगा दिए हैं रशिया के ऊपर, तो इसकी वजह से रशिया जो है अपना कोल को एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा था। लेकिन इस बार जो है रशिया ने इंडिया को कुछ खास डिस्काउंट दिया है। उन्होंने कहा है कि भैया अगर आप हमसे कोल खरीदते हो तो मैं आपको थोड़ा एक्स्ट्रा डिस्काउंट दूंगा, क्योंकि वो चाहता है कि उसकी इकोनॉमी जो है वो तर, पूरी तरह से रहे। क्योंकि वॉर को फंडिंग करना दोनों दोस्तों इस दुनिया में सबसे महंगा काम है, और इस समय जो वॉर चल रहा है, रशिया ने सोचा था कि वो दो तीन दिन में ख़त्म हो जाएगा, लेकिन वो उसको दो हफ्ते होने को आ रहे हैं और वो चल ही रहा है। और वेस्टर्न सैंक्शंस अलग से लगा रखे हैं, तो इस समय रशिया का जो करेंसी है वो फिफ्टी सिक्सटी परसेंट से भी ज़्यादा डाउन चला गया है पिछले दो तीन हफ्ते के अंदर अंदर। वो बड़ी बात यहाँ पे है। उसके अलावा ये लोग बात कर रहे हैं कि रूबल और रूपी में भी ट्रेडिंग किया जाए, मतलब यहाँ पे डॉलर को इन्वॉल्व ना किया जाए, तो इसके ऊपर अभी कोई डिसीजन नहीं लिया गया है। मतलब कहने का यह है कि अगर हम लोग फ्यूचर में रशिया से अगर कोल खरीदते हैं तो हम लोगों को डॉलर में पैसा पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम रूपी में कर सकते हैं। ऐसा भी जो है वो करेंसी स्वैपिंग की जिसमें हम लोग बात करते हैं वो सारी की सारी चीज़ें हैं। रशिया वैसे तो हमारा अच्छा खासा पार्टनर है, अगर आप बात करो तो को, कोक के मामले में, और इंडिया का जो है सिक्स्थ लार्जेस्ट सप्लायर है। देखिए यहाँ पे दो चीज़ें मेंशन की गई हैं दोस्तों। पहली मेंशन की गई है coking and the thermal coal. अब ये कोकिंग कोल थर्मल कोल क्या है ये थोड़ा आपको मैं बता देता हूँ। देखिए जब आप कोकिंग कोल की बात करते हो तो ये नॉर्मल कोल नहीं होता है, हालांकि इसको प्रोड्यूस नॉर्मल कोल से ही किया जाता है। देखिए थोड़ा सा आपको मैं वैसे बता देता हूँ। देखिए जो चिमनी वगैरह होती है ना, जैसे खासकर जो है स्टील फॉर्मेशन के लिए इसका यूज़ किया जाता है, आयरन ओर की प्रोसेसिंग के लिए। तो होता क्या है, चिमनी के अंदर जो है हम लोग डायरेक्ट कोल नहीं डालते हैं, क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़्यादा ऐश कंटेंट होता है, पोल्यूशन होता है। तो हम इसके अंदर स्पेशल तरह का कोल डालते हैं जिसे कहा जाता है कोकिंग कोल। ये बनाया कैसे जाता है, जो हमारा नॉर्मल कोल होता है ना, उस नॉर्मल कोल को हम लोग जो है बहुत ही कम, यानी कि एब्सेंस या फिर very limited supply of oxygen में गर्म करते हैं। अगर उसको ऐसे हम लोग गर्म करते हैं, हाई टेम्परेचर देते हैं, ऑक्सीजन की सप्लाई बहुत कम होती है, तो वो एकदम से उसका जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं, उसके अंदर जो कार्बन कंटेंट होता है, जो सल्फर कंटेंट होता है, वो रिमूव हो जाता है। मतलब कार्बन कंटेंट नहीं, सल्फर कंटेंट और दूसरी इंप्योरिटीज़। उसके अलावा जो हमारे पास बचता है वो बचता है एकदम प्योर कोल। इसी प्योर कोल को हम लोग बोलते हैं कोकिंग कोल।
इस कोकिंग कोल को जो है फर्नेस में यूज़ किया जाता है जब हम लोग आयरन ओर की स्मेल्टिंग करते हैं। तो आयरन ओर हम इसमें ऐड करते हैं फर्नेस के अंदर, इसे जो चिमनी आपको नजर आ रही है पूरा फर्नेस। साथ के साथ इसमें हम जो है लाइमस्टोन भी ऐड करते हैं, लाइमस्टोन, और फिर हम लोग इसमें कोकिंग कोल ऐड करते हैं। ये तीनों चीज़ें मिलाई जाती हैं इस फर्नेस के अंदर, और बाद में भैया जो आयरन ओर की इंप्योरिटीज़ हैं वो सब निकल जाती हैं बाहर की तरफ, उसको हम लोग अलग से कलेक्ट कर लेते हैं। और जो उसके अलावा आउटपुट हमें मिलता है उसे हम लोग कहते हैं पिग आयरन, ठीक है, पिग आयरन। उसके बाद जो है पिग आयरन को फर्दर और ज़्यादा इम्प्योर किया, प्योर कर दिया जाता है, जिससे हम लोग जो है स्टेनलेस स्टील बनाते हैं, आ, उसके अलावा कास्ट आयरन बनाते हैं, अलग अलग तरह का क्वालिटी का आयरन हम यहाँ पे बना सकते हैं, रोट आयरन बनाते हैं, वो सारी सारी चीज़ें। तो इसीलिए कोकिंग कोल की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है स्टील की प्रोडक्शन के लिए। और इंडिया जो है दुनिया का सबसे लार्जेस्ट स्टील प्रोड्यूसर्स में तो डेफिनेटली आता है, एक डेवलपिंग कंट्री है तो स्टील की रिक्वायरमेंट होती ही है, इसलिए इंडिया को कोकिंग कोल की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट पड़ती है। लेकिन नॉर्मल कोल से कोकिंग कोल के अंदर कन्वर्ट करने की टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी हमारे पास है नहीं, इसलिए हम इसको दूसरी कंट्री से इंपोर्ट करते हैं। उसके अलावा जो दूसरा कोल यहाँ पे मेंशन किया गया इस आर्टिकल के अंदर दोस्तों, वो है thermal coal. Thermal coal normal वाला कोल होता है, इसको आप डायरेक्टली जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए करते हो। ध्यान रखना कि जो थर्मल कोल है उसको इलेक्ट्रिसिटी के लिए करते हैं और जो कोकिंग कोल है उसको हम लोग आयरन ओर की स्मेल्टिंग के लिए करते हैं, या फिर आप स्टील प्रोडक्शन भी कह सकते हो। थोड़ा सा इन दोनों में ये फर्क होता है। और रशिया से हम लोग जो है कोकिंग कोल को ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो यही था उसके बारे में, तो इसमें कुछ खास था नहीं, बाकी तो आप चीज़ें देख ही सकते हो। ठीक है, डोवल कोऑपरेशन ये सब हम लोगों ने कर ही लिया है। हाँ, ये दो आज के एक्सप्लेनर सेक्शन है। देखिए आज के editorial सेक्शन में कुछ आया ही नहीं, वो पूरा पॉलिटिक्स वाली न्यूज़ दी गई है, तो उसको करने का कोई फायदा है नहीं, है ना। कुछ अच्छा खासा आएगा तो देखेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि अभी अगला एक दो दिन तीन दिन जो है लगातार वो ऐसे ही टाइप के आर्टिकल चलने वाले हैं एडिटोरियल, ज़्यादातर जो पॉलिटिक्स जिसके अंदर इन्वॉल्व होगी, तो उसको करके कोई ज़्यादा फायदा है नहीं। तो दूसरे आर्टिकल में हम लोगों ने थोड़ा सा फोकस कर लिया। देखिए कुंडाकुलम जो है panchayat adopts resolution against the A F R. देखिए ये क्या है, तमिलनाडु के अंदर कुंडाकुलम जो प्रोजेक्ट है वो इंडिया ने रशिया के साथ कोलैबोरेशन करके बनाया, और यहाँ पे रशिया हम लोगों को जो है छः सिक्स जो है वो न्यूक्लियर जो प्लांट बना के देगा, मतलब जो फैसिलिटीज़ हैं वो बना के देगा, जिसमें से 6000 मेगावाट की बिजली पैदा होगी और ये कई सारे स्टेट को सर्व करेगी, जैसे हमारे यहाँ पे केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, पुडुचेरी, इनको जो है वो सर्व करने वाली है। लेकिन जब से ये प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट हुई है, इसको ये बन के तैयार हुआ है, ये चलना शुरू हुआ है, पहले दिन से ही इसको लेके आसपास कंट्रोवर्सी रही है, क्योंकि एनवायरनमेंट फ्रेंडली बिल्कुल भी नहीं है और यहाँ से जो वेस्ट मटेरियल होगा कहा जा रहा है कि उसको ओशन के अंदर डंप कर दिया जाएगा, जिसकी वजह से वहाँ पे जो मरीन लाइफ है वो डैमेज होगी। और एक चीज़ आपको और बता दूं कि जो कुंडाकुलम प्रोजेक्ट है ये तमिलनाडु के अंदर, इसके आसपास 20 किलोमीटर के दायरे में जो है बहुत लाखों लोग रहते हैं। तो बाई चांस मान लो कल को कोई एक्सीडेंट हो जाता है, कोई सुनामी आ गया, कोई स्ट्रॉन्ग अर्थक्वेक आ गया और यहाँ से अगर लीकेज वगैरह हो जाता है तो इन लोगों को आप रेस्क्यू नहीं कर पाओगे। तो 25 से 30 लाख लोग रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है। और जो इंटरनेशनल एटॉमिक एजेंसी है उस उसके उसको भी ये वायलेट करता है। और एनवायरमेंटल डैमेज तो खैर इसका है ही, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारा रेडियो एक्टिव मटीरियल जो है इससे रिलीज़ होगा, उसको डंप किया जाएगा, वो सारी की सारी चीज़ें की वजह से ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। तो तमिलनाडु की सरकार बार बार सरकार को कह रही है कि आप इसको थोड़ा सा ठीक ठाक से अरेंजमेंट कीजिए। उसी के केस में जो है ये न्यूज़ बनाई गई है। तो एक्चुअली एक ये है, देखिए away from reactor, away from reactor जिसे कहा गया ए एफ आर। तो ए एफ आर के तहत सरकार क्या करने वाली है, वहाँ का जो गांव है ना, कुंडाकुलम जो विलेज है, सरकार का कहना है कि यहाँ से जो वेस्ट मटेरियल निकलेगा उसको मैं इस गांव में डालूंगा, डंप करूंगा, उसके अंदर ज़मीन के अंदर जो है कई किलोमीटर नीचे उसको डंप किया जाएगा। तो उसी वजह से जो गांव वालों ने एक रेजोल्यूशन पास किया है इस पूरे प्रोजेक्ट के अगेंस्ट में, और ये सरकार का जो you know जो पूरा मुद्दा है इसके अगेंस्ट में, उन्होंने कहना है कि भैया आप ऐसा मत करिए क्योंकि एनवायरमेंटल डैमेज वगैरह वो सब यहाँ पे होगा। और भी कुंडाकुलम प्रोजेक्ट एक बहुत अलग मुद्दा है, बहुत बड़ा मुद्दा है। आ, बहुत सारे एन जी ओज यहाँ पे इन्वॉल्व थे जिसको सरकार ने बाद में बैन भी कर दिया। आ, रशिया के साथ हम लोगों ने मिलकर बनाया, अब इसको थोड़ा ध्यान रखना है बस, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे हैं। उसके अलावा यहाँ पे देख सकते हो can Donbas republics work as a buffer zone. ये तो पूरे का पूरा मामला अगर आप देखो तो यूक्रेन और रशिया को लेके ही है। तो अगर आप यूक्रेन की बात करो तो यूक्रेन में ये यहाँ वाले जो दो प्रोविंस हैं, है ना, जो यहाँ पे डोनबास है और एक जो दूसरा है, उसको लेके ही पूरी बात है। जैसे अगर आप देखो यहाँ पे तो ये आपका जो है क्रीमिया आ जाता है। यूक्रेन का डायग्राम थोड़ा अच्छे वाला नहीं दिया हुआ है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे जो है आपका ये साइड में जो है डोनबास आ जाता है ईस्टर्न रीजन में, जिसको रशिया ने रिकग्नाइज किया है कि भैया आप सेपरेट कंट्री हो, और उसी को लेकर पूरा मामला बना हुआ था क्योंकि यहाँ पे जो है सेपरेटिस्ट लोग लगातार रशिया की हेल्प लेते हैं और वो यूक्रेन की सरकार के साथ लड़ते रहते हैं। क्रीमिया का तो 2014 में ही कैप्चर कर लिया था उसने, रशिया ने। तो ये पूरा पूरा मामला बनता है। देखिए इसको हर इस टॉपिक को लेकर पर्टिकुलरली कोई खास न्यूज़ जानना तो खास हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट है नहीं कि हर चीज़ हमें पता होनी चाहिए इसके बारे में। हाँ, लेकिन कुछ खास रीजन्स हैं यहाँ पे जिनके बारे में एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो न्यूज़ में थे वो कहाँ से रिलेट करते हैं, कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं। तो उसको लेके जो है यहाँ पे तीन एरियाज बेसिकली बताए गए हैं। एक का नाम हो जाता है अबखाजिया, आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं इसको थोड़ा सा ना लाइट कर लेता हूँ। अबखाजिया नाम की एक जगह है जो कि जॉर्जिया में आती है, नॉर्थ वेस्ट जॉर्जिया। उसके अलावा एक और जगह का नाम इन्होंने बताया है, उसका नाम है ट्रांसनिस्ट्रिया, ये आता है मालदोवा के अंदर, मालदोवा के अंदर, ठीक है। और एक और जगह आती है साउथ ओसेतिया, ये भी आती है जॉर्जिया के अंदर। तो यहाँ पे दो जगह हैं, अबखाजिया और साउथ ओसे, ओसेतिया, ये दोनों हैं जॉर्जिया के अंदर, और जो ट्रांसनिस्ट्रिया है ये है मोल्दोवा के अंदर।
मोल्दोवा और जॉर्जिया वैसे तो अलग सेपरेट कंट्री हैं और जो कि रशिया से ही निकली हुई थी, लेकिन यहाँ पे इशू ये चलता रहता है कि इन रीजन्स को रशिया ने मान्यता दी हुई है, लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इनको कोई भी मान्यता नहीं दी हुई है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो पिंक कलर वाला एरिया है ये है अबखाजिया, और जो ये आपको नज़र आ रहा है येलो कलर में ये है आपका ओसेतिया रीजन। इनको रशिया पूरी तरह से सपोर्ट करता है, इनको हथियार देता है, इनके साथ ट्रेड करता है, जो कि जॉर्जिया से निकले हुए हैं और जॉर्जिया की सरकार की लगातार इनके साथ फाइट चलती रहती है। इसी तरह का एक और रीजन है जो कि मोल्दोवा के अंदर है, त्रि, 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 क्या पता नहीं क्या प्रोनाउंसिएशन है इसका, ट्रांसनिस्ट्रिया। तो एग्जाम में अगर आ जाएगा बस आप ये आपको ये बताना है कि भैया ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करता है। उसके अलावा कुछ और अगर आपको यहाँ पे जाननी है अगर लोकेशन तो आप डेफिनेटली वो भी देख सकते हो। आ, ये कर्च के बारे में आपको मैंने बताया था कि कर्च एक स्ट्रेट है जो कि एक तरफ आपके सी ऑफ अजोव को ऐड कर जोड़ती है और दूसरी तरफ आपके ब्लैक सी को जोड़ती है, तो स्ट्रेट ऑफ कर्च। उसके अलावा टर्की का रोल भी यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप टर्की की बात करो तो ये आपका टर्की हो जाता है इधर से, और यहाँ पे आपका ये हो जाती है, ये देखिए इधर ये जो आपको व्हाइट कलर का नजर आ रहा है ना, ये है इस्तांबुल, और यहाँ की जो ये स्ट्रेट है वो है बास्फोरस स्ट्रेट, बास्फोरस स्ट्रेट, और ये है आपका सी ऑफ मरमरा। तो बास्फोरस स्ट्रेट जो है ना दोस्तों वो ब्लैक सी को और सी ऑफ मरमरा को जोड़ती है, जैसा कि आप यहाँ पे क्लियरली इस डायग्राम के अंदर भी देख सकते हो। तो ये हो गया आप स्ट्रेट ऑफ बास्फोरस, ये हो गया सी ऑफ मरमरा, इधर हो गया आपका ब्लैक सी, और यहाँ पे एक और स्ट्रेट है जिसे कहा जाता है डार्डेनेलिस, ठीक है। तो ये डार्डेनेलिस जो है ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है और इन दोनों स्टेट को टर्की कंट्रोल करता है, इसीलिए टर्की का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। अब तो अगर रशिया को ब्लैक सी के अंदर अगर एक्सेस लेनी है तो डेफिनेटली उसको टर्की के परमिशन से ही आना पड़ेगा। अगर टर्की मना कर दे तो ब्लैक सी के अंदर रशिया नहीं आ पाएगा, ना ही यहाँ से बाहर निकल पाएगा। और ये जो मूवमेंट होती है ओशियंस के अंदर, सीज के अंदर, इसको यूनाइटेड नेशन जो है सी ऑफ लॉ, उसके अंदर इसको कंट्रोल किया जाता है। लेकिन टर्की जो है उसका पार्ट है ही नहीं। रस, तो रशिया का मतलब यह है कि टर्की को इंटरनेशनल जो यूनाइटेड नेशन के अंदर जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उनको फॉलो नहीं करना पड़ता, जहाँ तक ओशियंस के अंदर मूवमेंट की बात आती है। तो लेकिन इसीलिए जो है रशिया टर्की से ज़्यादा पंगा लेता भी नहीं है। और हालांकि अजरबैजान में जब इशू हुआ था तो उस समय इनके बीच में थोड़ी सी टेंशन हो गई थी, बट ओवरऑल टर्की के रिलेशन रशिया के साथ यूक्रेन के साथ दोनों अच्छे हैं। और अभी टर्की यहाँ पे मीडिएशन करने की भी बात कर रहा है कि ताकि यूक्रेन के बीच में रशिया के बीच में जो है इस पूरे मामले को सुलझाया जा सके। वही थी पूरी की पूरी न्यूज़ दोस्तों। उसके अलावा what we know about the newest crater on the moon, ये भी आज का एक एक्सप्लेनर सेक्शन है, अगर आपको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले पोर्शन से। हालांकि कुछ खास इसमें है नहीं। घूम फिर के बात यही आती है कि अभी एक सैटेलाइट था जो कि भटक रहा था स्पेस के अंदर और वो जो है मून के ऊपर जाके लैंड हुआ। लैंड तो नहीं हुआ, मतलब गिरा है सीधा का सीधा, वो तो क्रैश हुआ है बेसिकली, लैंडिंग क्रैश, क्रैश लैंडिंग हुई है। क्रैश लैंडिंग भी नहीं कह सकते क्योंकि अनकंट्रोल्ड था पूरी तरह से। तो जाके वहां पे गिरा और 65 किलोमीटर का जो है गड्ढा क्रेटर वहां पे बना दिया है, तो इसको क्रेटर कहा जाता है। पहले माना जा रहा था कि ये जो क्रेटर है, ये जो जा रहा है वहां पे, जो ये पार्ट ऑफ सैटेलाइट कह सकते हो, रॉकेट कुछ भी, पहले कहा जा रहा था कि स्पेस एक्स का है, जो कि इलोन मस्क की कंपनी है, उसी के, उसी का कुछ पार्ट है, लेकिन बाद में कहा गया कि भैया स्पेस एक्स का नहीं है, बल्कि एक चाइनीज़ जो है, जो उनका लूनर मिशन था चाइना का, जिसका नाम था चांग एफ टी वन, ये इसका ही एक हिस्सा था जो कि कई साल पहले 2007-8 से 2011-12 से भटक रहा था वहाँ पे, और फाइनली वो यहाँ पे जाके गिर गया है। और तो बाकी इस आर्टिकल में कुछ खास है नहीं, ठीक है। उसके अलावा इन्होंने एक जो चीज़ बोली है साइंस एंड टेक वाले पोर्शन से, आप वो यहाँ पे देख सकते हो कि इस तरह के जो जो क्रेटर्स होते हैं वो नए नहीं हैं, वो हर प्लेनेट के ऊपर आपको पाए जाते हैं। इन अर्थ के ऊपर भी बहुत सारे क्रेटर्स पाए जाते हैं। तो जो एस्टेरॉइड्स होते हैं, जो मीटियोराइट्स होते हैं, वो हमारे सोलर सिस्टम से लगातार अर्थ पे विजिट करते रहते हैं और अर्थ के साथ टकराते रहते हैं। पास्ट में बहुत सारे ऐसे इम्पैक्ट हुए हैं, लेकिन अर्थ के ऊपर जो इस तरह के इम्पैक्ट होते हैं क्रेटर वगैरह के जो बनते हैं या मीटियोराइट जो अटैक होते हैं, अर्थ उनको बहुत जल्दी ही भर देता है, क्योंकि अर्थ के ऊपर जो है वल्केनिक इरप्शंस होते रहते हैं, यहाँ पे विंड चलती है, एयर चलती है, रेनफॉल होता है। लेकिन मून के ऊपर ऐसा नहीं होता। मून के ऊपर अगर एक बार क्रेटर बन गया तो समझ लो वो हमेशा के लिए बन जाता है, क्योंकि ना वहाँ पे वल्केनिक इरप्शन होते जो कि उसको भर देते हैं, ना वहाँ पे विंड चलती है, ना वहाँ पे रिवर्स वगैरह चलती हैं। तो यही कहना है कि जो भैया ये क्रेटर बनाया है अभी इस रॉकेट ने, जो कि चाइना का रॉकेट था, तो डेफिनेटली वो अभी वहाँ पे परमानेंट हो गया है। 2013-14 से वो भटक रहा था लगातार, और नासा और बहुत सारे लोग उसको ट्रैक कर रहे थे। हालांकि चाइना ने उसको मना किया है, लेकिन उन्होंने एक चीज़ यहाँ पे और बोली कि इस समय अगर आप मून की बात करो तो नासा का प्रोग्राम है लूनर रिकॉनेसेंस ऑर्बिट, एक तो ये वाला, और एक इंडिया का जो चंद्रयान टू है, ये दोनों मिशन इस समय वहाँ पे एक्टिव हैं। और आने वाले कुछ समय में हम वहाँ पे जाएंगे, उसकी पिक्चर्स वगैरह क्लिक करेंगे और जब देखेंगे उसकी क्या हालत है, और तब देखेंगे तो चाइना का क्या रिएक्शन रहता है जब उसकी फ़ोटो वगैरह आएंगी। तो आप देख सकते हो आजकल भैया टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि चांद के ऊपर भी अगर कुछ होता है उसकी फ़ोटो भी हम लोग यहाँ पे खींच सकते हैं। टेक्नोलॉजी पूरा पूरा कमाल रहता है दोस्तों ये सब। बाकी आज तो और कुछ खास है नहीं, बाकी अगर कुछ आपको एक्स्ट्रा डिटेल चाहिए तो डेफिनेटली ये डॉक्यूमेंट जो बनाता हूँ मैं आपके लिए वो तो आपको मिल ही जाएगा। आपको बस करना कुछ नहीं है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, उसके ऊपर लिंक पे क्लिक करना है, क्लिक करते ही आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। बाकी जो स्टूडेंट हमारे प्लेटफॉर्म पे नए जुड़े हैं उनको बता देता हूँ कि हम लोग ने अपना जो है एक लॉन्च किया है अपना फाउंडेशन बैच 30 अप्रैल से शुरू होने वाला है, और एक बैच और शायद हम लोग मई जून में भी करेंगे, तो दो बैच तो हम लोग कम से कम करेंगे, एक आपका जो अभी Prelims से पहले, एक Prelims के बाद। और test series Prelims main source essay के लिए आपको दी जा रही है, बहुत ही एक्सटेंसिव तरीके से आपका पूरा डिटेल यहाँ पे कवर करवाया जाएगा। डिक्टेशन आपको मिलेगा, आपको हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, आपको क्लास में डिक्टेशन होगा, टीचर से फैकल्टी से बिल्कुल डायरेक्ट आपका रिलेशन होता है, वन टू वन बात कर सकते हो, test series, answer writing practice सब कुछ यहाँ पे किया जाएगा। तो अगर आप भी कोई एक ऐसी कोचिंग ढूंढने की कोशिश कर रहे हो अपने आसपास, अगर आपको लेना है कोचिंग, तो डेफिनेटली आप हमारी कोचिंग ऑप्ट कर सकते हो। इतने समय से आप हमें जानते हो और आप ही पता है हम लोगों का पढ़ाने का तरीका क्या है, हम लोगों की इंटेंशंस क्या है। तो किसी तरह से कोई भी किसी तरह के आपको सपोर्ट की ज़रूरत हो तो डेफिनेटली हम हमेशा आपके लिए तैयार यहाँ पे रहने वाले हैं। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best and जय हिंद।